हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 10। क्या कह रहा है, फोर पार्ट्स में डिवाइड है क्वेश्चन, थोड़ा सा लेंथी होगा, फोकस करना। Using the property determinant prove these conditions. तो फर्स्ट पार्ट देखेंगे क्या कह रहा है आपको, ये इससे ये कंडीशन लेके आनी है, ठीक है। तो अब ध्यान दो, मुझे कुल मिला के एबीसी कॉमन निकालना है, पॉइंट is that. अब मैं यहाँ पर कॉलम से कॉलम चलूं या रो से रो चलूं, तो कॉलम से कॉलम अगर चलेंगे तो इसमें ये ए ऐड होगा तो टू ए हो जाएगा और बी ऐड होगा तो टू बी हो जाएगा, तो सिमिलर हो जाएंगे तीनों चीजें। अगर मैं कॉलम, अ, रो से रो चलता हूँ, ओनली सी सी है तो टू सी हो जाएगा, फोर सी बन जाएगा, ये ना। तो हमें कैसे चलना चाहिए, कॉलम से। तो कॉलम वन के अंदर हम column one plus column two plus column three को ऐड कर देंगे ना। तो देखो ये ए और ए कितना हो गया, ये टू ए, बी और बी कितना हो गया टू बी, और फिर two C. Same for it, C और सी टू सी, बी और B two A plus two B plus two C, और तीसरी कंडीशन भी यही बनेगी। अगेन यहाँ पर A B plus C plus two A और ये ए, ये B B C plus A plus B, common निकाल लो, टू और ए बी सी, ये पूरा कॉमन निकला, इसमें से भी टू कॉमन निकाल लिया ना। यहाँ कितना बचा वन वन वन, यहाँ बचा A B plus C plus two A, यहाँ ए, यहाँ बी, यहाँ B, C plus A plus two B. Clear है यहाँ तक सभी को, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, हमें क्या करना है कि यहाँ पर नंबर ऑफ जीरोस बढ़ाने हैं ताकि हमारा कैलकुलेशन इजी हो जाए, बस इतना सा पॉइंट है इस डिटर्मिनेंट में। अगर मैं यहाँ से कॉलम से कॉलम चलता हूँ तो कांस्टेंट है, फिर वेरिएबल, फिर डिफरेंट वेरिएबल, तो कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन बैठ रहा है। तो अपन इसमें रो से रो चलते हैं इस वाली कंडीशन को ना, रो से रो चलते हैं इस कंडीशन को। तो इसमें से इसको लेस करो या इसमें से इसको, ठीक है। हम रो टू को चेंज करेंगे यहाँ पर, है ना। क्या कह रहा हूं मैं यहाँ पर, रो टू के लिए मैं row two minus row one change कर रहा हूँ। तो बाहर तो ये सिचुएशन आ गई मेरे पास, अंदर देखो रो वन वाली एज it is लिख दो पहले, वन ए बी। अब रो टू वाली देखो, रो टू वाली नीचे वन है तो वन माइनस वन होगा, फिर B plus C plus two A, B plus C plus two A minus A होना चाहिए, बी और फिर बी माइनस बी होनी चाहिए, ठीक है। और थर्ड सिचुएशन क्या है हमारे पास, one A A C plus A plus two B, ठीक है। अब देखो क्या बचा, प्लस सी, यहाँ वन है, यहाँ ए है, यहाँ बी है, इधर आ जाओ, यहाँ जीरो होगा और यहाँ क्या होगा, टू ए में से ए गया तो A plus B plus C बचा, और यहाँ पर भी क्या हो गया जीरो।
अब हम चाहें तो इसको भी इससे लेस कर सकते हैं, फिर से यहाँ पर दो जीरो हो जाएंगे, बट मेरे पास यहाँ पर पहले से नंबर ऑफ जीरोस टू हो गए, तो मेरा काम बन गया है, मुझे आगे ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, इसको एक्सपेंड करूंगा, बट एक्सपेंड किससे करूंगा, अलोंग रो टू एक्सपेंड करूंगा, ताकि टू नंबर ऑफ जीरोस हो जाए और केवल एक से काम चलाना पड़े। समझ में आ रहा है मतलब क्या लॉजिक है इस प्रॉपर्टीज को लगाने का? तो आगे बढ़ते हैं हम, एक्सपेंड अलोंग रो टू, ये तो है ही है मेरे पास, है ना। अगर मैं इसके अलोंग सॉल्व करता हूं तो आपको पता है ये वाली सिचुएशन आएगी, बाहर a plus B plus C और यहां बचेगा one one B C plus A plus two B, cross multiply कर दो simply, two A plus B plus C का होल स्क्वायर हो गया ये तो, और ये C plus A plus two B minus B, क्या बचा आपके पास, A plus B plus C, सबको मिला लेंगे, A plus B plus C का होल क्यूब बन जाएगा। क्लियर है? ये आपके पास आर एच एस की सिचुएशन आ गई है। अब बताओ क्या समझ नहीं आया? क्लियर है? पार्ट वन समझ में आ गया सबको? नेक्स्ट आते हैं पार्ट टू पर इसके। अब देखो यहाँ सिचुएशन थोड़ी सी डिफरेंट है। अब यहाँ पर भी इमेजिन करते हैं कॉलम से पहले, कॉलम से करेंगे तो देखो ये टू है, टू है, ठीक है, और रो से देखेंगे तो ये टू बी है, टू सी है, यहाँ से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम रो वन से row one minus row two minus row three, मतलब एडिशन करेंगे इन सब पर, तो देखना क्या चेंज होंगे। A minus B minus C plus two B plus two C, two A minus sorry plus B minus C minus A plus two C, two A plus two B plus C minus A minus B, ठीक है। अब देखो यहां सॉल्व करो, बी से बी चला जाएगा तो पॉजिटिव का बी और सी में भी ये कंडीशन। यहां पर भी देखो टू ए से ए चला गया ए, फिर बी एज इट इज और फिर टू सी में से सी गया तो सी। यहाँ पर भी देखो A plus B plus C, समझ में आ रहा है क्या चेंजेस हो रहे हैं? B minus C minus A two C two B C minus A minus B, clear है यहाँ तक? अब इसमें से निकाल लो आप कॉमन, ठीक है, क्या आ जाएगा common, A plus B plus C common हो गया आपके पास। क्या बचा ऊपर तो वन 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 हो गया, यहाँ देखो two B two C B minus C minus A two C two B C minus A minus B. यहाँ पे अपन ने taking A plus B plus C as common, ऐसे मतलब हर चीज आप यहाँ पर मेंशन कर देना इस तरीके से। अब क्या चेंजेस करेंगे, मुझे जीरो बनाना है तो सबस्ट्रैक्ट कर देते हैं इनको। क्या करें, C2 में C2 minus C one कर दो और C3 में C3 minus C one कर दो। मतलब क्लियर दिख रहा है ना, वन में से वन जीरो जाएगा, टू बी में से टू जाएगा, तो ऐसे आप लॉजिक लगाओगे। अब देखो ये वन है, ये टू बी है, ये टू सी है, गॉट it. C to में C two minus C one करना, वन में से वन गया तो जीरो, इसमें से इसको माइनस किया तो B minus C minus A minus two B, तो ये भी क्या हो जाएंगे, मतलब सारे माइनस के हो जाएंगे, कहने का मतलब ये है। टू सी में से टू सी गया तो जीरो, फिर सी थ्री वैसे टू नंबर ऑफ जीरोस आ गए तो मेरे पास कोई इशू नहीं है ऐसा। सी थ्री में सी कराओगे तो ये भी जीरो, टू बी में से टू बी गया तो फिर ये जीरो, फिर इसमें से इसको माइनस सी करेंगे तो ये माइनस ए माइनस बी और माइनस सी। बताओ ये वाला लॉजिक समझ में आया क्या सभी स्टूडेंट को? अब किसी के भी अलोंग सॉल्व कर लो आप, नंबर ऑफ टू जीरोज हैं, अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ along row one, expand along row one, तो एक A plus B plus C तो है बाहर, यहां से करेंगे हम सॉल्व तो एक वन आ गया मेरे पास यहाँ पर, यहाँ देखो वन, इस वाली लाइन को छोड़ दो, इस वाली लाइन को छोड़ दो, यहाँ क्या बच गया मेरे पास देखो minus A minus B minus C और ये जीरो, फिर zero minus A minus B minus C, ठीक है, क्लियर है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, A plus B plus C, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो minus A minus B minus C और फिर minus A minus B minus C, इसमें से माइनस वन कॉमन निकल जाएगा, इसमें से भी माइनस वन कॉमन निकल जाएगा। फाइनली देखोगे आप क्या बचेगा आपके पास, A plus B plus C का क्यूब आर एच एस। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे? तो this is complete part two of example number ten. आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो थर्ड केस क्या कह रहा है। अब आते हैं अपन थर्ड केस पे, ठीक है। अब जैसे कि लास्ट वाले सिचुएशन में रो वन से सॉल्व करिए, फिर हम यहाँ पर डिफरेंट एस्पेक्ट यूज करने की कोशिश करेंगे। अब आप यहाँ पर कॉलम वन को कंपेयर करो, अगर मैं कॉलम वन कंपेयर करता हूँ तो A plus B plus B plus C, तो ये टू बी हो जाएगा मेरे पास सिचुएशन में, और ये सी सी और ए अलग अलग हो जाएंगे, मतलब थोड़ा सिमिलर दिखना चाहिए ना। और ऐसे लेंगे तो A plus B plus C तीनों सिमिलर बन रहे हैं, तो हम रो वन से चलेंगे, है ना।
तीनों को क्या कर दो, ऐड कर दो। तो फर्स्ट वाले में a plus B plus C लिखना चाहिए, सेकंड में मुझे फिर से a plus B plus C लिखना चाहिए, थर्ड में देखो सी सी फिर ए ए बी बी, सारे के सारे मिला के क्या हो जाएंगे, two A plus two B plus two C बन जाएंगे। यहाँ पर सी है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर ए है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर सी प्लस ए है, यहाँ पर ए प्लस बी है। अब मैं अगर कॉमन निकालूं इसमें से a plus B plus C, taking a plus B plus C common, तो अंदर क्या बचा, देखो यहाँ वन बचा, यहाँ वन बचा, यहाँ पर टू बचेगा, ठीक है। ये चीज आप थोड़ी सी गौर करना। ओके, अब क्या करना है, अब करेंगे हम सब्सट्रैक्ट ताकि जीरो हो कंडीशंस हमारी। तो फोकस करो आप, यहाँ पर रो वन से रो टू रो थ्री के अंदर कोई सिमिलरिटी कंडीशन नहीं मिल रही है मुझे, है ना। यहाँ पर डिफरेंट वेरिएबल है, यहाँ पर एक कांस्टेंट है मेरे पास, बट यहाँ ऐसी सिचुएशन बन सकती है हमारे पास, है ना। यहाँ से इससे इसको हम माइनस कर सकते हैं, इससे हम इसको माइनस कर सकते हैं ताकि ये वाली चीज चेंज हो जाए मेरे पास, ये थर्ड वन वाली चेंज हो सकती है, या फिर इससे इसको नहीं कर सकते, इससे भी इसको चेंज करने के लिए तो भी मतलब एक ही वेरिएबल चेंज होगा मेरे पास। चलो तो चेंज करो आप थर्ड कंडीशन में, a plus B plus C तो है मेरे पास, ओके। यहाँ पर मैं थर्ड रो थर्ड कॉलम को चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। Column three, column three minus किससे माइनस करें इसको, या तो इससे कर लो या फिर वन से कर लो, एक ही बात है, कोई एक ही वैल्यू सब्ट्रैक्ट होनी है मेरे पास। नहीं, इससे करेंगे तो ये वाली भी माइनस हो जाएगी। एक सेकंड, यहाँ सी है, यहाँ बी है, यहाँ ए है, यहाँ सी है, यहाँ सी प्लस ए है प्लस बी है, ठीक है। सी थ्री के लिए C three minus C one कर रहा हूँ मैं ना, पहले ये लिख दो वन सी बी सी बी, फिर वन ए सी, अब सी थ्री पर आओ, two minus one, C plus A minus C, A plus B minus B, ठीक है। के one C B one A C, यहाँ वन बच गया, यहाँ पर सी से सी चला गया, बी से बी चला गया, क्या बचा ए, और यहाँ पर भी ए, दोनों जगह सिमिलर ही बच रहा है क्या, wait a minute, C plus A में से सी चला गया, ए प्लस बी में से बी चला गया, हाँ दोनों में सिमिलर बच रहा है, ठीक है, गॉट it. अब क्या करना है आपको, अब फिर से कुछ चेंजेस करो ताकि जीरो आए। अब यहाँ से यहाँ, अब यहाँ से यहाँ तो अपन चल सकते हैं, ये वाला चीज जीरो ला सकते हैं ना, बस ये एक वाली जीरो आएगी। और यहाँ से यहाँ चलेंगे तो, यहाँ से यहाँ चलेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, बस हो गया अपना काम। आ जाओ, फिर से हम सी थ्री में चेंज करें या फिर सी टू में कर लो, C two minus C three कर लो इस बार, है ना।
वन सी बी, ठीक है। सी टू में चेंज करेंगे, देखो वन में से वन गया तो जीरो, ए में से ए गया तो जीरो, सी में से ए गया तो सी माइनस ए, यहाँ क्या बचा one A A as it is. अब इसका एक्सपेंड करो अलोंग कॉलम टू। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे, है ना। आ जाओ एक सेकेंड, नेक्स्ट पे आते हैं अपन। Expand along column two, A plus B plus C तो एज it is है अपने पास, है ना। अगर मैं इसके अलोंग चलता हूं तो मुझे ये दो दो लेने की जरूरत नहीं है, मुझे केवल जरूरत है सी माइनस ए वाली कंडीशन, है ना। तो ये बाहर तो निकाला मैंने सी माइनस ए, और अंदर क्या बचा वन और सी, यहाँ बचा वन और A, A plus B plus C, A minus C. अब क्या करें, अब यहाँ पर ए माइनस सी, यहाँ पर ए माइनस सी, बट यहाँ पर माइनस का थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो एक चीज अपन ने गौर नहीं करी। आ, ये वाली कंडीशन जो थी ए थ्री वन होती है आपके पास, ए थ्री टू होती है, और ये आपके पास ए थ्री थ्री होती है। जब मैं ये ए थ्री टू ले रहा हूँ तो साथ में मुझे क्या करना चाहिए था, जो कि अपन ने यहाँ पर छोड़ दिया, माइनस वन की पावर लगानी चाहिए थी, थ्री प्लस टू यानी ऑड नंबर, है ना। तो माइनस अभी भी यहाँ पर है, माइनस वन बाहर लिख रहा हूं मैं, है ना। अब इसमें से माइनस कॉमन ले लो, इसमें से माइनस कॉमन ले लो, तो यहाँ पर भी ए माइनस सी बच जाएगा और यहाँ पर भी ए माइनस सी बच जाएगा। ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, तो A plus B plus C, और इन दोनों को मिक्स करूंगा तो इसका स्क्वायर देख लो, आ गई अपने पास सिचुएशन। समझ में आ रहा है, बस थोड़ा सा बारीक है पॉइंट्स, उनको ध्यान देना आप, ठीक है। क्लियर है, पार्ट थ्री कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आते हैं लास्ट पार्ट पर, पार्ट फोर पर। ओके, तो यहाँ पर आप पॉज करके नोट कर लेना इसको। अब आते हैं पार्ट फोर में। अब देखो पार्ट फोर में क्या कह रहा है, यहाँ पर भी वही कंपैरिजन करेंगे पहले रो से, इसको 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 तीनों को ऐड करो, five A plus A six A plus seven A, फिर कोई कॉम्बिनेशन नहीं बैठ रहा है ना। और इधर से करेंगे तो फाइव ए में से टू ए गया तो three B, sorry two A और टू ए कितना हो गया, minus four A, four A में से फाइव ए गया तो ओनली ए बचा, फिर बी और एक सी। हाँ यहाँ पर कॉलम चलना चाहिए, समझ में आ रहा है। तो कैसे आप कॉलम और रो में डिफ्रेंशिएट करोगे आप, तो कॉलम वन में चल रहे हैं हम, column one plus column two plus column three, five A minus two A plus B minus two A plus C minus two B plus A plus five B minus two B plus C minus two C plus A minus two C plus B plus five C. इधर आ जाओ, minus two A plus B five B minus two C plus B minus two A plus C minus two B plus C five C. ठीक है, अब ध्यान देना, फाइव ए में से minus two A minus two A गया तो ओनली ए बचा, फिर बी फिर सी, ये दोनों, ठीक है। यहाँ भी देखो two B two B four B है, इसमें से चला गया ये तो ओनली बी बचा। Same situation two C two C में से चला गया तो यहाँ पर भी same situation, five B minus का two C plus B minus का two A plus C minus का टू बी प्लस सी और फाइव सी, ठीक है। अब आप A plus B plus C, A plus B plus C, इन तीनों को क्या निकाल दो, कॉमन निकाल दो बाहर, ठीक है। आ जाओ, A plus B plus C, यहाँ क्या बच गया वन वन वन। ये बाकी सिचुएशन आपके पास एज इट इज ही रहनी है, minus two A plus B five B minus two C plus B minus two A plus C minus two B plus C और ये फाइव सी। गॉट इट, ठीक है। अब क्या करें अपन ऐसा इसके अंदर, अब करते हैं इसके अंदर changes, changes in the sense subtraction use करते हैं कि जिस तरीके से ये क्या हो जाए आपके पास माइनस हो जाए। माइनस लाने के लिए क्या करेंगे, जैसे इस फर्स्ट कंडीशन को ही देख लो आप और इस सेकंड कंडीशन को देख लो। अगर इसमें से मैं इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरे पास यहाँ पर ओनली टू ए बचेगा, और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं तो फोर बी बचेगा, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करता हूं तो मेरे पास माइनस का सी प्लस ए बचेगा। ठीक है, ठीक है, आ जाओ। सबसे पहले सी टू को चेंज करते हैं अपन। सी टू को मैं माइनस कर देता हूं, ये वाला मेरे पास सी टू है और इसको मैं माइनस कर देता हूं बी इंटू सी वन से। यहां से बी लूंगा तभी तो बी माइनस बी करके जीरो बनेगा। और सी थ्री जो है मेरे पास उसमें से मैं माइनस करूंगा टू ए है तो सी सी वन को, ठीक है। ओके, अब देखना आप इसमें क्या चेंजेस बनते हैं। यहां देखो minus two A plus B minus two A plus B और माइनस का बी, इधर देखो फाइव बी माइनस बी, इधर देखो minus two C plus B minus B, इधर आ जाओ minus two A plus C minus C, minus two A plus C minus C और फाइव सी माइनस सी, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया सबको। अब देखो नेक्स्ट, ये तो है A plus B plus C आपके पास, ओके, ये तो है अपने पास A plus B plus C, और क्या क्या बच रहा है यहाँ पर वन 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 हो गया। अब देखो बी से बी चला गया, क्या बचा minus two B, five B में से बी गया तो फोर बी, टू सी और फिर ये बी माइनस बी चला गया तो माइनस का टू सी। समझ में आ रहा ना।
नेक्स्ट देखो सी से सी चला गया, सी से सी चला गया, तो यहाँ माइनस टू ए, फिर माइनस टू ए अगेन के, फिर ओनली फोर सी। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? ठीक है, अब क्या करें, अब निकालते कॉमन। तो इस पूरी कॉलम में से हम कॉमन ले सकते हैं, taking minus two common from column two and taking minus two common from column three. ठीक है, माइनस टू भी एक बार आया, फिर माइनस टू एक बार आया, अंदर देखो वन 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 चल रहा है, यहाँ से माइनस टू चला गया तो पॉजिटिव भी बचा, फिर नेगेटिव टू गया चला गया तो नेगेटिव टू बचेगा यहाँ पे, है ना, इस चीज को थोड़ा ध्यान देना। फिर नेगेटिव टू चला गया सी बचा, यहाँ पर नेगेटिव टू चला गया ए बचा, नेगेटिव टू चला गया ए बचा, फिर नेगेटिव टू चला गया तो नेगेटिव का टू सी बच गया यहाँ पर। समझ में आ गया? अब देखो सिचुएशन को थोड़ा सा और अच्छे तरीके से हम लिखने की कोशिश करेंगे हम। एक मिनट, मेरे पास शायद स्लाइड नहीं बची है, एक मिनट रुको यार, फिर से बनानी पड़ेगी दो स्लाइड। ये पूरा पार्ट मैं डिलीट कर रहा हूँ ना, यहाँ तक एक बार आप कॉपी कर लेना। लास्ट यहाँ तक पहुंच गए थे ना अपन, इस स्लाइड की बना लेते हैं एक स्लाइड और दो स्लाइड और लगेगी कम से कम इसमें तो है। हम्म, तो देखो ये माइनस माइनस क्या हो गया मेरे पास, पॉजिटिव का फोर हो गया है, और यहाँ है A plus B plus C है, यहाँ क्या बचा देखो वन वन वन, यहाँ है B minus two B B C, यहाँ है A A minus two C. ठीक है, यहाँ तक ठीक है मामला एकदम ओके चल रहा है, आगे बढ़ सकते हैं अपन, बिल्कुल बढ़ सकते हैं। अब फिर से कंपेयर करने की कोशिश करेंगे, जीरो लाने की कोशिश करेंगे। देख रहे हो मतलब कुछ कुछ हद तक हमारी कंडीशंस आ रही हैं। कॉलम से कॉलम अगर चलते हैं तो बी माइनस मतलब किसी भी कंडीशन में जीरो नहीं बनेगा, तो रो से चलने की कोशिश करेंगे अपन, ठीक है, रो वाली कंडीशन से। तो हम एक काम करते हैं, रो वन के लिए कॉलम टू करें तो भी सेम सिचुएशन है, row one minus row two करते हैं, वन में से वन गया zero, B minus two B three B, A minus A zero. ये अगेन कंडीशन सिमिलर रख रहा हूं मैं, अब नंबर ऑफ जीरोस जो है मेरे पास क्या आ चुके हैं, टू आ चुके हैं नंबर ऑफ जीरोस। अब क्या करना है अपन को, इसको एक्सपेंड करने वाली कंडीशन लगाएंगे इसमें, ठीक है। तो आ जाओ नेक्स्ट स्लाइड में फिर से, क्या सिचुएशन बनी हमारे पास, लास्ट वन आ, देख लेना क्या थी सिचुएशन हमारे पास। ये पॉजिटिव का फोर था, ये A plus B plus C था, और यहां तक अपन ने एक्सपेंड कर लिया था, ठीक है। अब थोड़ा फोकस करना, अब अगर अपन इसको एक्सपेंड करते हैं ना, अगर अपन इसको एक्सपेंड करते हैं अलोंग रो वन, हम इसको एक्सपेंड करते हैं, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि एक्सपेंड जब हम इसको रो वन करेंगे तो ये पूरा जीरो और ये खत्म। यहाँ पर क्या आया, ओनली थ्री भी आया और ब्रैकेट में यहाँ पर वन वन और ए माइनस टू सी बन गया ये ना। तो जब इसको क्रॉस करेंगे तो ये वाली सिचुएशन मेरे पास क्रिएट नहीं हो रही है, ये वाली कंडीशन हमारे पास सिचुएशन क्रिएट नहीं हो रही है, तो फिर अपन इसको क्या करेंगे, एक्सपेंड नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है ना क्यों कर रहे हैं और क्यों नहीं कर रहे हैं, लॉजिक समझ में आना चाहिए दोनों चीजों का अपन को, है ना। तो अपन इस वाली कंडीशन को नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा करते हैं तो आरएचएस में प्रूफ नहीं आएगा। हमारे पास कंडीशन क्या है यहाँ पर, हमें आरएचएस का प्रूफ लेके आना है हर कंडीशन से, एनी how. तो फिर अपन को यहाँ पर फिर से पॉज मतलब बैक जाना पड़ेगा अपनी सिचुएशन पे और यहाँ पर इसको हटाना पड़ेगा, ठीक है। रीजन बता रहा हूं मैं आपको एक्सपेंड उस तरीके से ना करने का क्या है। ओके, हम डिफरेंट एक्सपेक्ट यूज करेंगे यहाँ पर, एक्सपेंड अलोंग, देखो आ, क्या सिचुएशन ले ऐसी कि ये कंडीशन बन जाए मेरे पास, आ, ये कंडीशन ले, ये कंडीशन ले, कॉलम वन कर लो, कॉलम वन में वन वन है, ज्यादा इजी रहेगा ये, ठीक है। देखो कॉलम वन करते हैं तो आपको पता होगा ये कंडीशन मेरे पास जो होती है वो ए वन वन होती है, ये वाली कंडीशन मेरे पास ए टू वन होती है, ये वाली कंडीशन मेरे पास ए थ्री वन होती है। केवल इस पर नेगेटिव आएगा, इन दोनों पर पॉजिटिव आएगा। वन के लिए फर्स्ट छोड़ा, ये छोड़ दिया, तो बी और सी, देखो ये चला गया, ये चला गया आपके पास पूरी तरीके से ना, तो ये माइनस का टू बी, फिर सी, फिर ए माइनस का टू सी, ठीक है, क्लियर है। ये पूरी लाइन चली गई, ये पूरी लाइन चली गई। अब आते हैं सेकंड वाले पर, सेकंड में नेगेटिव वन आएगा, ये चली गई और बीच वाली लाइन चली गई, तो बी और सी और ए और माइनस टू सी, ठीक है। अब आ जाओ पॉजिटिव का वन, देखो ये चला गया और लास्ट लाइन चला गया, ये लाइन चली गई, लास्ट वाली लाइन चली गई, बी और माइनस टू बी और ए और ए, ठीक है। अब आप इसको ओपन करो, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, पॉजिटिव का फोर बी सी बन जाएगा, माइनस का ए सी बन जाएगा। ये नेगेटिव लगा हुआ है यहाँ पर वन, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे नेगेटिव का टू बी सी बन जाएगा और नेगेटिव का ए सी बन जाएगा। फिर पॉजिटिव का वन, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे ए बी बन जाएगा, फिर नेगेटिव आता है बीच में, ठीक है, फॉर्मूले का, फिर ये नेगेटिव, तो ये पॉजिटिव का टू ए बी बन जाएगा। बताओ समझ में आया क्या, क्या कहना चाह रहा हूँ, क्लियर है? अब इसको नेक्स्ट स्लाइड पर लिखते हैं थोड़ा सा और अच्छे से, इसको हटा दो आप, देखो क्या सिचुएशन बन गई है मेरे पास। यहाँ पर है four B C minus A C, four B C minus A C, फिर माइनस माइनस का टू बी सी माइनस का ए सी, फिर पॉजिटिव वन है A B plus two A B, same ही आ रही है ए बी वाली कंडीशन मेरे पास। वेट अ मिनट, थर्ड वाली कंडीशन थी दिस वन, ये हटाया ये हटाया, बी और माइनस टू बी, ए और ए, ये ए बी और ये ए बी, हाँ ठीक है सिमिलर है, ठीक है। अब क्या करना है, कॉमन निकालने होंगे हमें। Four B C minus A C, four B C minus A C, इन दोनों में से माइनस कॉमन लूँ तो ये भी पॉजिटिव का वन बन जाएगा मेरे पास, ठीक है। ये टू बी सी और यहाँ पर प्लस का ए सी बन गया, और फिर प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये डायरेक्टली थ्री ए बी लिख देता हूँ मैं इसकी जगह, ठीक है, टू ए बी और अब इसको पूरे को ओपन कर दो आप, यहाँ पर ब्रैकेट चल रहा है, इस पूरे को ओपन कर दो। Four B C minus A C plus two B C plus A C plus three A B. अब सब्सट्रैक्ट करो इसमें से कौन सी वैल्यू कहाँ कैंसिल आउट हो रही है भाई, थ्री ए बी और ए बी नहीं है इसमें कोई भी, अरे ऐसा कैसे हो सकता है भैया, नहीं है, चलो ठीक है बाकी देख लेते हैं। फोर बी सी और ये टू बी सी कितना हो गया, ये सिक्स बी सी कंडीशन हो जाएगी, ए सी से ए सी कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या बच गया मेरे पास, थ्री ए बी वाली सिचुएशन बच गई है। तो क्या कंडीशन आ गई है अपने पास, थ्री बी सी और थ्री ए बी, और अब हो गई है गड़बड़ अपने से कुछ ना कुछ, क्योंकि ये कंडीशन सिमिलर नहीं बैठ रही है अपने पास। इसका मतलब अपने बैकलॉग में कहीं ना कहीं मिस्टेक करी है, फिर से बैकलॉग चलना पड़ेगा अपन को। वेट अ मिनट, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया आज अपना मामला, कहाँ मिस्टेक हुई है, कहाँ मिस्टेक हुई है। फोर्थ क्वेश्चन कहाँ से शुरू किया था, यहाँ से शुरू किया था अपन ने, है ना, ठीक है। एक बार वापस से देखते हैं ना कहाँ मिस्टेक हो रही है अपने पास, यहाँ से आ जाओ वापस से। Minus two B minus two A B में से ये माइनस किया, minus B C two minus B C one में से सबसेट किया तो बी से बी चला गया, यहाँ पर माइनस टू बी कैसे आ गया भाई, एक तो यहाँ मिस्टेक है अपने पास के, यहाँ भी मिस्टेक है फिर मेरे हिसाब से, minus two A plus B five B two C फिर minus two A B plus two B plus C five C, ठीक है। वापस से चेक कर रहा हूँ मैं पूरा सिचुएशन मेरा, है ना। C two minus B C one, ये सी टू है, ये सी वन है, ये सी थ्री है। सी टू में से सी वन माइनस करना है बी को मल्टीप्लाई करके, है ना, तो माइनस टू बी लिख दिया अपन ने यहाँ पर, है ना। पहले तो इसको आप ए करो, सब गड़बड़ हो गया। Minus two A plus B और फिर माइनस का बी आएगा यहाँ पे, है ना, फिर फाइव बी माइनस बी आएगा, फिर minus two C plus B minus B आएगा। इधर देखो minus two A plus C minus C, फिर देखो यहाँ पर बी की जगह ए लिख दिया। मैं जहाँ पे ऐसे डैश कर रहा हूँ ना, अगर आपने नोट कर लिया तो वहां पे आप चेंजेस कर लेना। सब गड़बड़, पूरा आगे तक गड़बड़। माइनस टू ए बचेगा फिर ये, ठीक है, फाइव बी में से बी गया, फिर टू सी बचा नेगेटिव का, फिर नेगेटिव का टू ए बचा और यहाँ नेगेटिव का टू बी बचा, ठीक है। अब जब टू कॉमन निकाला अपन ने यहाँ से तो यहाँ पर ए बचेगा, कहीं ना कहीं तो गड़बड़ होनी ही है। उसी यहाँ पर बी बचेगा, ठीक है। और देखो नेक्स्ट, ये ए है, फिर ये बी है, फिर अब करो वन वाले के लिए ये छोड़ दिया, ये छोड़ दिया, माइनस टू बी और ये बी है, अब सही बनेगा। फिर इसके लिए ये छोड़ दो, बीच वाला छोड़ दो, ए और सी और ए और माइनस टू सी, ठीक है। फिर थर्ड वन के लिए ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, तो यहाँ पर फिर से ए है, ठीक है, यहाँ पे बी है, ठीक है। अब करो से इसको प्लस का टू बी सी और यहाँ पर माइनस का बी सी बनेगा, यहाँ पर नेगेटिव का टू बी सी और यहाँ पर नेगेटिव का टू ए सी। यहाँ कैसे बच रहा है डिफरेंट एस्पेक्ट, यहाँ पर भी तो सेम बचना चाहिए था। कौन सी वाली थी, बीच वाली सिचुएशन थी नहीं, यहाँ पर भी ए करो, ओके, और यहाँ पर ए भी। अब परफेक्ट है एकदम मामला, ठीक है। थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था लास्ट में तो इसलिए सब गड़बड़ा गया सिस्टम। अब देखो मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं A plus B plus C. देखो फोर बी सी में से बी सी जाएगा तो थ्री बी सी बचेगा, ठीक है। Minus two A C minus A C कितना हो गया, थ्री ए सी और माइनस में मल्टीप्लाई होगा तो माइनस पॉजिटिव का थ्री ए सी बच जाएगा और यहाँ पर पॉजिटिव का थ्री ए बी है। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? अब तो आसान समझ में आ गया। अब इसके बाद की स्टेप आप सीधे ऊपर देख लो ना, यहाँ पर, यहाँ बता रहा हूं मैं, इन तीनों में से मैं थ्री कॉमन ले लूंगा, ये फोर तो मेरे पास है ही है, तो फोर थ्री जा क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। बस इतनी सी मिस्टेक और उसके कारण मामला गड़बड़। इनको हम लाइन से जमा देते हैं, like A B plus B C plus A C, ये आ गया आपका आर एच एस, ठीक है। बस यहाँ एक डिजिट जो है क्रॉस हो रही थी अपनी मिस्टेक, उसी से पूरा एरर आ रहा था। क्लियर है यहाँ पे सभी को? बताओ क्या समझ में नहीं आया। तो this is complete example number four. जहां पर भी डाउट की सिचुएशन थी उसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना आप लोग, बाकी परफेक्शन है। एग्जाम्पल नंबर टेन कंप्लीट, नेक्स्ट मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर इलेवन पर।